इस पिता का मंगल हुए रे पाला पोसा और बढ़ाया उस पिता का मंगल हुए रे इस जगत के सब दुखिया रे प्राणी का मंगल हुए रे जल में स्थल में और गगन में सब का मंगल हुए रे अंतर मन के गाथे तूते अंतर निर्मल हुए रे राग द्वेश और मुहमित जाए शीन समाधी खोय रे शुथ धर्म धरती पर जागे पाप पराज तक खोय रे इस धरती के तरतिन में कण कण में धर्म समोय रे शुथ धर्म जन जन में जागे गर गर शांती समोय रे तेरा मंगल मेरा मंगल सबका मंगल हुए रे पर भुप औू झाल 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 गहरा स्वास ओम के उच्चारण के लिए भरेंगे एक और गहरा स्वास भरेंगे गहरा स्वास ओम को चार गहरा स्वास ओम को चार्ण देरे से आखें खुलें गुड बॉनिंग नमस्ते और तीन ठाके आज के इस सत्र की खुसी में कैसे आप सब अविनास जी भारती जी कृष्णा जी बढ़िया जी आपके ऊपर बल्ब लगा है या चंद्रमा या चंद्रमा या चंद्रमा या बहुत सुन्द्र सब्सक्राइब को जीते हैं आज के योग सत्र का प्रारम करते हैं आज बड़ी मंगल कामना के साथ ये योग सत्र प्रारम हुआ और आज हम कुछ चर्चा करने वाले हैं बल्किती कुछ बच्चे भी हमारे साथ जुड़ते हैं कुछ बड़े भी जुड़ते हैं दो रोग जीवन में बड़े सता रहे हैं भारतिये आम जनको उन दोनों में एक है डाइविटीज एक है ब्लड प्रेशर हाइपर टैंसल तनाव अवसाद यह हमारी पहनो को काम करने वाले वाईयों को देर सबेर कहीने के अवसाद से उनका बाकिफ होते हैं और उनका वास्ता पढ़ता है और डाइविटीज तो 40 से उपर लगभग अब पैर पसार रहा है पहले सहरों में था और गाओं में भी होने लगाए तो इन दोलों सबस्याओं को आज हम चर्चा करेंगे ऐसे कौन से योग में छोटे-छोटे उपाए हैं जिनसे हम डाइविटीज को ठीक कर सकते हैं हाईपर टैंसन को ठीक कर सकते हैं तीसरा बच्चों को कैसे मेधा भी बनाएं उनको बुद्धी उनकी तीब्र करें तीचन बुद्धी शार्क मेमरी अच्छी सोच मजबूत ससर्ट बनाएं इसके लिए तीन चीजें आज हम करने वाले आई सबसे पहले फोल्ड करके पैर बैठ जाएंगे जो लोग फोल्ड करके बैठ सकते ऐसे बैठ है और जो लोग ऐसे नहीं बैठ सकते वो क्रोस लैग बैठ सकते हैं यानि आराम से जिस तरीके से बैठ सकते वैसे बैठ है सबसे पहला हमारा आसन सबसे पहला हमारा का सुबह सुबह दोनों हाथों को इंटरलोग किया गहरा स्वास भारा ऊपर की रखा खीच के रखा एक दो तीन जार पांट शेट साब आठ नौ दस ग्यार आठ तेरग चोदर पंदरग सोलंग सत्रग ठारग उन्नीस धीस भीरे से बापस रिलाक्स बच्चे और बए आदत डाले घर में बच्चों को कहें कि यह खिचाई रोज करें ताकि यह सारी अकडन यहां से उपर की निकले और खड़ेओं के करें तो पूरे सरीर की अकडन निकले आई एक बार फिर करेंगे सी को तो पूरा सांस बेंगे उपर तीरे से बापस एक बहन ने परसों प्रश्न पूछा था कि उनका बच्चा तीरंदाजी करता है यह वाला उसे खूब करवाएं दो तीन वार उसे आप अपने प्रविक्षन में अपनी बोनेटरिंग में करवाएं इसको यहां से कलाई पकड़ के खीचा अब इसको लेफ्ट राइट स्वांस भरके दो तीन चार्ट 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 नो तस एंड विस्रा रिलैक्स पापस आजाएं यह था बॉड़ी के इनमें स्ट्रेच की करते हैं पूरी तरह दोनों मुठी वाने और आज एक दो जाएं आठ नौ दस ग्यारत बारत देरत चौदर पंद्रत सोलर्ट इस इक वाइस तेईस चोईस अर्चना से आपको माय खुला है कि अधनी सब्सक्राइब करें अधनी स्ट्रीश चाहरे पें मुश्कराहट और पूरा चहरा जोष की बुद्रा में स्वास्ट, अंदर जाता हुआ बाहर आता हुआ शेतर सटेख गतार उन्यासी ऐसी असी देसी ट्रासी चासी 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 श्टासी आठाएज रिलेक्स गहरे इसनास अंदर धीरे धीरे स्वास बाहर स्वास अंदर ताकि पूरा है पड़ा और दोनों स्थिर हो इसमें ब्लड प्रेशर बढ़ा रट का संचार रट दाव बढ़ा उस दाव को बापस नॉर्मल करें तो डाइविटीज की चर्चा हम कर रहे थे कौन भाई यहां है जो डाइविटीज से अगर पीड़ है तो वो अपना माइक खोल सकते है और यहां अब हम आगे बढ़ेंगे डाइविटीज दो तरह की होती एक डाइविटीज ऐसी होती है जो 90% लोगों को है और वो 90% लोगों को डाइविटीज यह है कि उनकी पेन क्रियाज हमारे कार्वो हाइड्रेट्स को बचाने के लिए जो हमें आर्मोंस चाहिए इंसुलीन बनाने वाले बीटा सेंस उसमें बनने बंद हो जाते हैं उस इं इसे पांच उपाए डाइविटीज के लिए यह वाले आउंखे अब यहां लिया यह उठा हुआ बांदी यहां नाभी के पास रखें गहरा स्वांस भरा खाली किया खाली करने के बाद इसको पीट पर अंदर धसाया और यहां से आप जुके रहे जुके रहे जुके रहे और यही पर दवाब आने दिया अपके माइक सकर रहा हुई दोनों हाथ से आपको करना है दोनों हाथ से जुपकर बैठे रहे ऐसे और आगे देखकर नगहाँ सामने पापस यह एक चरण हुआ जिनको डाइविटीज डाउन करनी है यानि ब्लड शुगर कम करना है वो इसे खूप 10 से 15 मिर्ट रोज करे ताकि पेन क्रियास पर यहाँ बीटा सैंस बनने शुरू हो और इंसुलीन रिलीज होना शुरू हो ताकि हमारे खाए हुए कार्वोहाइड्रेट्स जो ग्लुकोज बनाते हैं वो खून में जाकर जो ग्ल ग्रतियों का बोजन है वो अंदर जाता तो है पर जो काम में नहीं आता जो अतिरिक्त सरकरा है वो खून में घूंती रहती है तो उस घूंती हुई सरकरा को इंसुलीन से न्यूट्रल करके सरीर बाहर निकाल दे इसलिए बॉडी में इंसुलीन चाहिए अगर इंसुलीन न कंट्रोल रहता है नॉर्मल रहता है अगर इंसुलीन कम पढ़ गई तो हमारा ब्लड ग्लुकोस ब्लड शुगर बढ़ने लगता है और हम डावेटिक बन जाते हैं अपनी डावेटिक बन जाते हैं इसको फिर से वही आउंठे लगाए स्वास भरा खाली किया इसका नाम है मं पंडू कासर इसको दवाओ पेट को चुबने दो यह पेट में चुबन पैदा करें दीरे दीरे आपको चुबन लगेगी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारे वारे तेरे चोड़े पंद्रे सोले सत्रे ठारे उन्नीस बीस बापस रिलैस यह पेट कपास सास की तरह नरम बनना चाहिए पेट क्रियाज पर प्रेशर जाए तीन सास भरा खाली किया पूरा पेट में अंदर चुबाए तो न उठे और मंडू कासन के लिए नंबर तीन राउंड के लिए जुके चेहरे पर मुस्कराहट निघा सामने और उठों को पूरी तरह पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सूले, सत्रे, ठारे, उननीस और बीस रिलेक्स जिनको पेट पर जमी होई चर्वी कम करनी है पेट को नरम मजबूत बनाना है वो इस आसन को रोज सुभे पांच से दसवार करे खाली पेट अब इसको एक बार बाया हात नीचे इसका भाग भी दूसरा भाग पहला भाग था अंउठों को ऐसे चुभाया बच्चे भी करें पेट को नरम बनाए पेट को मजबूत बनाए अब इसका बाया हात नीचे दाहिना उपर स्वास भरके खाली किया और इन दोनों हाथों को और न्दर दवाया। दवाने के बाद آगी जुके और हाथ दोनों दवे रहे। यानि हतेली का दवाव पेट पर उपर की तरफ। पेट का दवाव पतेली पर का नहीं। इस प्रकार जुके हुए निघा सामने चेहरे पर मुस्कराहट जोस की मुद्रा और यहां हमें कपाल भाती का अभ्यास करना है यानि पेट में जटके मारने हैं स्वांस नाख से बाहर जाए पेट में हलचल पैदा हो पेट हिलने दो स्वांस को बाहर फेको स्वांस ऑटोमेटिक अंदर आएगा और धीरे से बापस रेलाक्स फिर वही बाया हाथ अंदर दाहिना उपर स्वांस भर के पुरा खाली किया और पेट को अंदर चुबने दिया यानि पेट में अंदर दोनों हाथ जमा दिये फिर सामने निगहा सामने देखते रहे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चौद, पंदर, सोल, सत्र, थार, उन्नीस, भीज रिलेक्स, गहरा स्वास भरा, खाली किया, गहरा स्वास भरा, खाली किया, ये आसन अकेला इतना कारगर है कि आपकी डायविटीज को एक हपते में नियंतरन में ला सकता है ये पेंट करता है कि आपकी दिन जर्या और खनपन कैसा है तो जो लोग इसका अभ्यास करें उनकी डायविटीज अगर है तो वो ठीक होगी जिनको नहीं है और होने का खत्रा लगता है उनको होगी नहीं और जिनको diabetes ना है, ना होगी, ना थी, उनका पेट बड़ा नरम रहने वाला है, यह अंदर वाला system बड़ा मजबूत रहने वाला है, इसे मंडू का आसन, फ्रॉब पोज बोलते हैं, दूसरा इसमें आसन दोनों पैरों को खोल कर, दोनों पैरों के बीच में डेड़ फुट का फासला बनाएए, डेड़ फुट के फासले में दोनों हाथ आगे रखे हैं, यह diabetes का आसन नंबर दो है, diabetes और hyperpencer, दोनों को कम करता है, यहां दोनों हाथ बीच में रखे, स्लाइड करके दोनों हाथ आगे ले गए, आगे ले जाकर गेहरा स्वास भरके खाली किया, और खाली करते करते थोड़ी और सीना जमीन पर लाए, थोड़ी और सीना जमीन पर है, कमर को ढीला छोड़ा, ब कोहनियों तक हाथ जमीन पर, ठोड़ी और सीना जमीन पर, दोनों घुटने पैरों के पंजे जमीन पर, कमर पर जोर पड़ता हुआ, स्वांस छोटा चलता हुआ, छोटा स्वांस आता जाता आता जाता, रुकें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, धी धीरे धीरे हाथा को स्लाइड करते हुए बापस आए, आसन नंबर दो, यानि ये था हमारा ससांक आसन, इसे ससकासन भी बोलते हैं, का मतलब है रैबिट पोच, पहला था मंडू कासन फ्रॉग पोच, दूसरा था रैबिट पोच, योग में हम सारे जानवरों की अपेक्ष करते हैं और जानवरों से सीखते हैं कि स्वस्त कैसे रहा जाता है, तो मंडू का सन फ्रॉग पोच हमें डायविटी से रिलीव करने के लिए और उसकी छुटकारा पाने के लिए फायदा करता है दूसरा रैबिट पोच, अब तीसरा दोनों पैर आगे करें, यहां से दोनो हाथों के अंठों को पकड़ें, अंठे पकड़कर और पैर जमीन पर जमे रहें, यहां से दोनों हाथों को पकड़कर नीचे की तरफ जुकना है आपको, गर्दन ऐसे नीचे लानी है कि आपकी थोड़ी अत्वा नाक आपके गुटनों से लगे और गुटने ना उठें, ऐसे गुटने ना उठें, ठोड़ी अत्वा नीचे आपकी नाक गुटनों से लगे और इसे हर व्यक्ति से सुरू में यह नहीं होता, क्योंकि कमर हमारी उतनी लचीली नहीं होती, तो आप क्या कर सकते हैं, एक पैर से करें, यहां एक पैर मोड लें, आपने बाया पैर और यहां एक हाथ लिया, और यहां से आपने थोड़ी अत्वा नाक गुटने से लगाने की कोसिस की, इससे भी पेट पर बहुत अच्छा दवाब पड़ता है, वैसे ही दूसरे पैर से किया, यहां से करेंगे स्वास भरा, और यहां से आपने नाक अत्वा थोड़ी पैर स लगाने की कोसिस की ये पस्चिमो तानाशन हमने किया उसका आदा भाग पूरा भाग इसके अलावा जब हम दाइबुटीज को कंट्रॉल करते हैं तो दो और मुख्यासन है जिन से हम बाएं पैर को मोड़ा और दाहिने पैर को यहां हमने उपर रखा किसी कमाई खुला है यह पैर यहां हमने रखा अब जो पैर उपर है इस हाथ को उपर ले और जो पैर नीचे है उसके लिए यहां से इस पैर को हमने पैर के टकने को पकड़ा इस पैर के टकने को पकड़ा एक पैर पीछे है हाथ पीछे है गर्दन को पीछे ले गए गर्दन पीछे ले गए और पेट पर प्रभाव आने दिया पेट पर प्रभाव और यहीं बैठे बैठे कपालभाती कपालभाती के स्ट्रॉक लगा एक दस और फिर वापस निकले अब यही कार दूसरे पैर के साथ दूसरे पैर को मोड़ कर आपने अपने सरीर का बजन उस पैर पर सिफ्ट किया और आगे वाले पैर को दूसरे पैर के आगे इस पर कार रखा अब यहां से जो पैर उपर है यानी बाया तो बाया हाथ पीछे दाहिने हाथ से बाय पैर के पास हाथ अथवा टखने को पकड़ा और गर्दन पीछे पेट को पूरा मुड़ने दे यहां से पेट मुड़ेगा तो पेट पर पूरा दवाब बनाते हुए पेट पर पूरा आने दो और इसी अवस्था में स्वांस खाली करके छोटे-छोटे कपाल भाती के जटके ताकि पेन की आज़ पर प्रेशर बने वहां से बीटा सेल्स एक्टिवेट हों और आपका इंसुलीन रिलीज होना सुनू इस प्रकार हमें 10 से 20 स्ट्रॉप कपाल भाती के एक राउंड में लगाने हैं धीरे से वापस रिलाक्स ये था हमारा तीसरा आसन डायविटीज को रिलीव करने के लिए हमारे पास सवासन सवासन का मतलब लिटना आप बड़ी आसानी से धीरे से जमीन पर ऐसे लिटें कि दोनों पैरों में फासला एक फुट का फासला दोनों पंजे बाहर गिरे हुए अथे लिया आसमान की तरफ रुख करती हुई इसी अवस्था में पड़े रहे और यहां लेटे लेटे कपाल भाती वाला हम अभ्यास करेंगे पेट अंदर जाये बाहर आए पेट अंदर जाये बाहर आए इस प्रकार पांच मिनट का बिस्राम और यह आसन इस कॉल्ड कॉप्स पोच सवासन हाइपर टेंशन और डियाबिटीज दोनों में यह आसन बढ़ा कारगर है तो चार आसन हमने सीखे पहला था मंदूकासन दूसरा था हमारा ससकासन फ्रॉब पोच रबिट पोच दें टचिंग यह बोद दा हैंड्स और यह नोस और यह चिन बिजो नीज पस्चमुत तानाशन सवासन और अर्ध मत्सेंद्रासन हाफ फिस पोच और कॉप्स पोच यह पांच आसन चार और एक पांच आसन हमने सीखे अगर यह पांच आसन भी हम रोज करें तो डाइविटीज से छुटकारा मिल सकता है इसमसे ज्यादा कारगर है मंडूक आसन जिसको पेट पर दवाबाते तो उसके पांच आसन एक प्राणाया अगला कौन सा प्राणाया कपालभाती जो डाइविटीज में सबसे ज्यादा कारगर है कैसे करें अभियास करें यह 10 से 15 मिनिट रोज कपालभाती सुभ है साम तो जिनको भी अपनी डाइविटीज कंट्रॉल करनी है वो एक तो कार्वो हाइट्रेट्स कम खाएं और खूब कपालभाती करें खूब बंडू का सन करें जीवन से डाइविटीज बाहर निकल सकती है अब बारी आई हाइपरटेंसल हम बड़े परिशान होते हैं हरवेती परिशान है जिन्दगी में सब भागे जा रहें कोई पहुँच नहीं रहा सब दोड़ में लगे हुए हैं इस दोड़ में यदा कदा और अक्सर हमें तनाग उत्पन हो जाता है इस तनाग का कारण ये है कि हमारे रक्ट में ऐसे हार्मोन्स घुलने शुरू हो जाते हैं जो हमारे अंदर मन और भावनाओं को दुस प्रभावित करते हैं उनका दुस प्रभाव हमारे मन और भावनाओं पर पड़ता है और हम असहैच महसूस करने लगते हैं इसकी जो chemical reaction अंदर है जो ब्लड में बढ़ना सुरू हो जाता है, जो जम्मेदार है fight and flight के लिए, तो वो कॉटिशोल कंट्रॉल में रहे, वो disorder ना हो, उसके लिए हम क्या करें, योग उसमें हमें बड़ी व्यवस्था करके देता है, कि हमारे कॉटिशोल लेवल्स कंट्रॉल रहे, वो कंट्रॉल करने के लिए हमारे हैपी हार्मोन्स ज्यादा स्त्रावित हो, so that we feel happy, हम खुस महसूस करें, ऐसी खुसी की महसूसी के लिए हमें चार हार्मोन्स चाहिए, चार हार्मोन्स से यह उता है, डोपामान चाहिए होता ह है, ऑक्सिटोसिन चाहिए होता है, एंडोर्फिन्स चाहिए होता है, चार हार्मोन्स को ज्यादा इस्त्रावित करने वाले, हमें खुसी की भावना ज्यादा देने वाले, क्रोध, चिंता, अवसाद, तनाव, देनिक जीवन में तकलीफ हैं, बिचारों से होने वाली समस्य रिस्तों से होने वाली भावनाव को कम करने के लिए क्या कर सकते हैं हम हमारे पास बहुत सुन्दर उपाएं सुखासन में बैठें पहली उंगलिया उठे के साथ और यहां से गहरा स्वास भर के छोड़ा पहला गहरा स्वास धीरे धीरे भरा और छोड़ा रोज सुखासन में बैठकर पहली उंगलिया उठे के नीचे दवाई और अराम से रीड की हटी सीधी करके बैठ गए अगर आपके सामने कोई संगीत की मधुर धोनी धीमे संगीत की मधुर धोनी जिसमें बासुरी सितार बादन हो सकता है अपने आसपास लगाया गेहरे स्वास भरे और चोड़ दिए जल्दी से आप आँखे बंद करके 10 गेहर। अथा है और छोड़े अ गहरे सांस भरें और छोड़ें। भरते जाओ गहरा स्वांस जोज के लिए छोड़ते जाओ blissful joy के लिए। आनंद पूर्वक सुख की अनुभूती के लिए। सुख की पराकास्था आनंद मैं बनने के लिए गहरे स्वांस भरें और धीरे धीरे खाली करते जाएं। जीरे से आखे खोलने। यहां जैसे ही पांच स्वांस आप लोगें जीवन से अवशार, तनाव, चिंता की स्थितियां कम होनी लगती है। इस अभ्यास को जिन लोगों को हाइपरटेंसन रहती है, दूसरों की बात ज्यादा बुरी लगती है, वो इस अभ्यास को अवस्य खरें। इसके अलावा एक आसन है, जो हमें हाइपरटेंसन, कमर दर्ध और डाइबिटीज तीनों से हमें मुक्ती दिलाता है, और वो आसन है, आप नीचे लेटें, दोनों हाथ हवा में इस प्रकार खड़े करें कि कौनी हवा में हो, अतेलियां जमीन पर, दोनों पंजे, दोनों बुटने जमीन पर, स्वांस भरते हुए, आगे सुठेंगे, एक, पर कमर को नीचे लेटगने रेगे, निगा, आसमान में स्वांस भlenा हुआ, कमर को नीचे आने दे, दोनों हाथों को, खंबे की तरह खड़ा करना है, पर इसी अवस्था में रुकना है, उपर निगा, आ स्वांस खाली करते हूँ वापस फिर स्वांस भरते हूँ दो भुजंग आसन यानि कोब्रा पोच बहुत कारगर आसन है कमरदर्ध गर्दन दर्ब कंधे आंतिक सरीर अवसाद हैपी हार्मोंस बढ़ाने के लिए कोटिशोल कम करने के लिए इंसुलीन ज्यादा रिज़ करने के लिए बीटा सेल्फ को एक्टिवेट करने के लिए आप रोज 20 से 30 बार इस आसन का अभ्यास करें भीरे से वापस रिलैक्स यहां से हमने सीखा भुजन आसन अगर डाइविटीज को बाहर में कालना है तो भुजन आसन और सहेज ये दो अभ्यास हमारे बड़े काम के जब भी हमें गुस्सा आए किसी की बात बुरी लगे तनाव हो अवसाद हो भले बोजन किया हो अथवा भूखे हो या आपने रास्ते में हो जहां ड्राइब नहीं कर रहे आप गाड़ी में वैठे हैं आप रात में हैं दिन में हैं कि उने बढ़ाने के लिए हमारे पास एंग बहुत सुंदर उपाय दाहिनी तरफ नागबंद की दाहिनी तरफ से चोड़ा फिर दाहिनी तरफ से स्वास भरा बाइन तरफ से 5 4 3 2 1 खाली किया फिर बाइन तरफ से भरा 1 2 3 4 5 करें सारे सारे मेरे साथ करें, फिर दाहिनी तरफ से छोड़ा, पांच, चार, तीन, दो, एक फिर दाहिनी तरफ से भरा, एक, दो, तीन, चार, पांच फिर बाइन तरफ से छोड़ा, पांच, चार, तीन, दो, एक ऐसे 5 से 15 राउंड बंद आंखों में जैसे ही लगाओगे चिलता अवसाद प्रोध की स्थिती कम होने लगती है क्योंकि बोडी में हार्मोन्स के स्त्रावित होने की हार्मोन्स पैदा होने की स्थिती बदल जाती है जो खराब हार्मोन्स पैदा होने थे उन्हें रोब कर आप अच्छे हार्मोन्स पैदा कर रहे हो तो आपका तनाव और डिप्रेशन आपका जो हाइपरटेंसन है टेंसन है स्ट्रेस है कम होने लगता है तो ये तरीका था हमारे पास हाइपर टेंशन को कंट्रोल करने का जो के हमारे जीवन में बड़ी तक्लिफ है छोटे-छोटे बच्चों को पढ़ाई का टेंशन है उनको नमबर लाने का टेंशन है वो भी इन अभ्यासों को करें आप बच्चों को अपने साथ ये अभ्यास कराएं तो आप अपने जीवन में हाइपर टेंशन आने वाली चिंताओं से मुक्ति पा सकते हैं इसके लिए एक सबसे बेहत्रीन कारगर उपाय है और वो मेरे साथ सारे करेंगे आईए आखें बंद करें सब लोग आखें बंद करें और एक टेस्ट करते हैं अपने को सुनिश्चित करने के लिए गैरा स्वास भरें और खाली करें अब आप सब अपने मन में स्वयम को एक्सेस करेंगे, एनलाइज करेंगे, बिसलेशन करेंगे कि मैं कितनी खुस हूँ, कितना खुस हूँ दस में से अपने को सारे नंबर दे ले किसी को 4, 5, 7, 8, 9, 10 आप अपने जीवन से अभी कितने खुस है How happy you are at this moment इस समय पर आप कितने खुस है स्वयम को आप नंबर दे ले और अपना माइक खोल ले ओपने इंस्टेटली नीरी से टुक्ति ईतना नंबर आप चाहते हैं इतना नंबर नुंगा इतना नंबर हो इतनी कुछ Messenger और किसी को बताना नहीं, मन में रखना बस, मुझे भी नहीं बताना, लिखना भी नहीं How happy you are, just give your numbers to yourself आप खुद को number देलो, खुद के master बन जाओ आज अपने number खुद को, खुद का principle बनो, खुद का मालिक बनो, खुद का control अपने हाथ अपनी कुसी के number, अपनी copy खुद जाचो, सबने देलिया, आईए, अब मेरे साथ चलेंगे जैसे मैं कर रहा हूँ, आपको वैसे ही follow करना है आईए, गहरा स्वास भरें, और बिना आवाज किये, हम यहां से मुस्कराहट भरी मुद्रा में सांस गहरी बाहर निकालेंगा, जो कुछ मैं कर रहा हूँ, be little mad, थोड़ा पागल पनाने दो पूरी सांस बाहर गाने दो, फिर गहरा सांस भरो आप में क्या करना है, भूबंद करके हांस से हसी की आवाज निकाल लिए फिर दोनों हाथ उठाओ, और ताली बजा के मस्ती के साथ हसना है पेट पेट को दबाते जैसे उनको गुदगुदी करते थे वैसे असना है पेज असना है हुआ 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 हुआं करें कहरा स्वास बरके खाली किया अब बंद आँखों में बापस खुद को नंबर दो अभी आपकी खुसी का परिमाप कितना है How happy now you are अगर पहले आपने अपने को नंबर चार दिये थे तो इस बार देखें गें कि आपके नंबर साथ आ रहे है ये चे आ रहे है जिनको ये लगा कि मेरी खुसी पहले से अब ज़्यादा है मैं पहले से ज़्यादा खुस मैसूस कर रही हूँ कर रहा हूँ वो अपने को बापस नंबर दे और अब ये अंतर पता करें कि मेरे नंबर पहले ज़्यादा थे या हसने की ये क्रिया करने के बाद ज्यादा है तो जल्दी से जिस जिसका नंबर बढ़ गया हसी का या खुस होने का वो अपनी आखें खोल कर माई खोल कर बता सकता है कि मेरा नंबर बढ़ा अब मैं ज्यादा हसने के बाद हसने की क्रिया के बाद मैं ज्यादा खुस मैसूस कर रही हूँ, मेरे कि इतने नंबर बढ़ गए, आप बता सकते हैं. मेरा भाई, मेरी बहन है, जिसको हसने के प्रिया करने के बाद ज्यादा अच्छा लगा और उनके नंबर बढ़ गए. जिसको हसने के बाद मेरा भी नंबर बढ़ गए. जिसको हसने के बाद मेरा अच्छा होता है, हमारे लिए कोई क्लैपिंग करता है, सारे क्लैपिंग करता है. फीलिंग अच्छी आती है, उससे भी आपको बड़ा कॉन्फिदेंस फील होता है, मेरे लिए क्लैपिंग हो रही है, वाव, ग्रुप में क्लैपिंग है. जी, अगला कौन दोलेगा? सर, मेरे खेले भी 10 नमबर था, अभी 10 विद 3 स्टार्स लग गया. ओ, ग्रेट, आपको एक्स्टेंसिन लग गया. आप 10 से भी उपर जा रहे हैं, बाउंडरीज ब्रेक कर रहे हैं खुस होने के लिए, ऐसे ही मुस्कराहट और पुसिया फैलाते जाओ, मेरे बहन आगे. जी, नेक्स्ट. सर, मेरे भी नमबर बढ़ गया है. वाव, ग्रेट, वाव, ग्रेट, वाव, ग्रेट, वाव, ग्रेट, वाव, मेरे लिए क्लेपिंग हो रहे हैं, यस, बहुत अच्छे, और इसका नमबर बढ़ गया. आप देख रहे हैं, एक मिनिट में जूटी हसी हसने से, अगर मेरी खुसी का परिमान उपर बढ़ जाता है, अगर मेरे सरीर की रासाइनी किरियार बदल जाती है, कॉटीशोल कम होकर मेरे अंदर डोपामाइन और सेरिटोनिन, याद कर लो ये हार्मोन्स, आपको जैसे मैं बता रहा हूँ, वैसे ही आगे बताने हैं, जितने बच्चे यहां हैं, गजानन जी के साथ दो बच्चे बैठें, याद कर लेना, डोपामाइन, सेरिटोनिन, एंडोल्फिन्स, आक्सिटोनिन, ये हार्मोन्स, हैप्पीनेस हार्मोन्स के नाम से जाने जाते हैं, जिसमें डोपामाइन और सेरिटोनिन, दो बहुत एहम हार्मोन्स हैं, जो पिट् करने की पोसिस करते हैं उन हार्मोन्स को यह आर्टिफिसियल हापिनेस बढ़ाती है तो जूटी खुसी बनावटी हसी हसकर भी जीवन को अच्छा करके हम अपने तनाव और दुर्भावनाव से पढ़ने वाले इस कभाब को खतम कर सकते हैं डाइबिटीज और हाइपरटेंसन दोनों रोग नहीं है यह जीवन जनित रोग है लाइफस्टाइल जनित रोग है जब हम परेशान ज्यादा रहना सुरू करते हैं तो हमारे बलड में वो जो कार्भो हाइडरेट्स ज्यादा बढ़ता है और इंसुलीन कम होना सुरू हो जा यह दोनों हमारे परेशान होने की वज़े से जीवन खराब होता है डाइबिटीज और ब्लड प्रेशर से इसलिए परेशान होने वाली समस्या को सुभह सुभह करेक्ट कर लो पहली बाद तो दिन में कहीं समस्या आये तो उसका उतना ज्यादा दुस्प्रभाब ना भी गया क्योंकि हम इंसान है मानब जीवन है तो अगले दिन सुभह जैसे आज बैठके आप अपनी समस्याओं को बाहर निकाल रहे हो उस चैनिकल रियक्शन को अंदर मजबूख कर रहे हो रोज कर लो तो हाइपर टेंसन और हाइटीज दोनों से दूर चले जाएंगे यह जो बच्चे बैठे हैं उनके लिए दो आसन बिसेज और जो बड़े बैठे हैं वो अपने बच्चों के लिए दो आसन बच्चों को रोज कर रहे एक आसन तो बच्चों को लंबाई बढ़ाने के लिए यह वाला आसन रोज कर रहे यह कहलाता है और दूसरा बच्चों के लिए जो आसन है दाहिना पैर बाएं पैर की जड़ में सीधे खड़े हुए दोनों हाथ आपस में मिलाए और यहां से सामने एक टक किसी बस्तू पर निगाठ टिकाई और एक टक कम से कम 20 सासें लेकर वहीं निगाठ बिना पलक जटके टिकाई रख दूसरे पैर के साथ दोनों हाथ उपर एक साथ बच्चों का ध्यान एकागर करने के लिए उनका फोकस पढ़ाई में और जीवन में बढ़ाने के लिए सीखने के लिए उनकी बुद्धी को तीप्र करने के लिए उनकी लंबाई बढ़ाने के लिए यह अकेला आसन बढ़ा खाल दार है यह दो और तीसरा बच्चों की बुध्धी टेज करने के लिए उनकी मेधावी सक्क्क बढ़ाने के लिए दोनों हाथ क्रॉस किये और यहां से दोनों कांड पकड़े और सांस घड़ा और सांस-धरा काली करके नीचे गए सांस घड़ा काली करके नीचे सारे बत्चे करें पांच छ छ आध रहीrat लो, तस, बिस्राम, रिलाइस, ये अकेला आसन बच्चों को 30-40 बार रोज करें, इससे ये जो कान वाला ये हिस्सा है, नीचे जिसे हम पकड़ रहे हैं, क्रॉस, इस पर खिचावट आती है, इसकी खिचावट से हमारी बुद्धी तीप ब्रुटी है, हमारा ब्रेन ज्याद माउंटेन पोच, बॉड़ी की पूरी स्ट्रेच, फिर दूसरा था, त्री पोच, ब्रक्षासन, एक पैर पर खड़े हो का सामने एकागर देखना, और तीसरा, ये पावर योगा है, ठीक है, गडेशानन आसन, इससे हम गजानन, गडेशानन आसन कहते हैं, तीन एकसरसाइ बच्चों ने की, और मेडिटेशन बच्चे खूब खूब करें, पेपर देने से पहले, और जब पढ़ाई में मन नहीं लगता हो, तब थोड़ी देर बैठके, मोबाईल पर खली मासुरी की संगीत धोनी लगाकर, बच्चे बैठकर, आईए मेरे साथ अब्यास करेंगे, बच्चे बड़े जो परेशानी का अनुगाफ करते होंगे, वहीरे भीरे स्वास, आपके पूरे ब्रेन सिस्टम को कंट्रोल करेंगे, यह था हमारा आज अच्चों के लिए बिसेश, योग और हम बड़ों के लिए खुस रहने के लिए और जिन्तगी से लाइफस्टाइल जेनरेटेड प्रॉब्लम्स की जो देहलीज है, जहां से शुरू होती है, प्रेशर और डायोटीज दोनों को जीवन से दूर बगाने क सीखा, अब आज इस सत्र में जो पांच दिन का हमारा सत्र रहा, पांच दिन का जो सिविर हमने यहां जो कुछ योग किया, ऐसा कौन भाई वहन है जिसको इस पांच दिनों में लाब हुआ हो, आप अपना माइक खोल कर अपना अनुभव सेर कर सकते हैं, और उसके बाद आ करते जाओ, और माइक ओपन करके आप चर्चा करेंगे कि मुझे पांच दिन में लाब हुआ, ऐसा कोई भाई वैन यहां है, तो माइक खोल कर अपना अनुभव सेर कर सकते हैं, कि मुझे अच्छा लगा, मेरी इस तकलीप में कमी हुई, मेरी डायविटीज कम हुई, मेरा प्रेशर कम हुआ, मेरी नीद खुलनी जल्दी सुरू हो गई, या मेरा सुबह उठना सुरू हो गया, दिन में मैं खुश रहता हूँ, खुश रहती हूँ, ऐसे अनुभव अगर आपके हैं, तो सेर कर सकते हैं, जी, माइक खुल सकते हैं आप, जिन लोगों को अच्छा लगा, वो माइक खुल कर अपना अनुभव दे सकते हैं, जी, नमस्ते सर, जी, नमस्ते जी, नमस्ते सर, इंटरनल बाडी और हाडवेर और सॉफ्ट्वेर बाडी के, दोनों भी कैसे एक्सरसाइज करने चाहिए, और उसे कैसे स्वस्तर रखना चाहिए, यह समझ में आया, और बहुत बढ़ा लाब हो गया है, धन्यवाद, बहुत बढ़ा, क्या सुगनाम है बहन जी? जी, और कॉन? अलो, स्वारु, बूर्मानिंग सर, बूर्मानिंग जी, अफनाज जी? इसा लग रहा है कि एक अच्छा ऐसा फैन बिठाया है अंदर बहुत बढ़ा है, बहुत बढ़ा है, अपने मन में और ब्रेन में लग गया है, और चहरे की चमक, आज पांचमा देन है, पर आपके चहरे की जो चमक पहले दिन थी, और आज मैं उसमें यहां से प्रभाब, पानी पत में बैठ के देख पा रहा है, तो आपके लिए बड़ा-बड़ा सादुवाद इस ज्ञान को आगे ले जाओ, बहुत अच्छी वाद, अधिया मज़ा है, बहुत अधिया मज़ा है, और कौन मेरे भाई-बहन? सर, मैं जॉब करती हो, तो as a marketing engineer, तो दिन भर मेरे फोन जो है, तो पहले मुझे बहुत ऐसे टेंशन आदा था, फोन आया, यानि किसे, ये काम वो काम, लेकिन अभी ये तिन-चार दिन में बहुत इसे, रिलाक्स करके मैं काम करें, बहुत बढ़ी है, अर्चना बहन के मैं चर्चा उनके साथ कर दू, जी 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 प्लीज गजानन जी जरूर, सुरू करें, हलो सर, बुड मॉर्निंग, जी, हाँ सर, बहुत बढ़िया, मुझे जो ये सासों का जो नियमन है, ये बहुत बढ़िया आनुवक किया, मैंने फिल किया, और बहुत ही आच्छा लग र अच्छे वेठें, नंद गावे जी, हाँ हाई ना सर, जी बच्चों का अनुभव, हाँ बच्चों कैसा लगा आपको, कोई अनुभव अच्छा हुआ, कुछ फीलिं अच्छी आई, जी कोई प्रेणा मिलती है बच्चों आपको इससे, जी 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 से बहुत बहुत बढ़ी आखाले जी बढ़ी जी बढ़ी बच्च्छा वहां से हम सब के समुम्रे बात कर रहा है उसकी बड़ी बात है और दूसरा कौन है पीछे गजानंद जी कि अन्द गावे जी की बगल में दूसरा बच्च्च आभी आजो बिटे आगे, शावास शावास बच्चे क्या अच्छा लगा आपको पांच दिन में क्या नुभाव है बेटे इसके साथ-साथ मैं एक और यहां पोसना करना चाहूंगा मैं भारत सरकार की तरफ से और UNICEF की तरफ से पूरे भारत बर्स में सरकारी स्कूल और विध्यालेओं के बच्चों को सफल बनने के लिए उनकी करियर काउंसलिंग कि कैसे वो बच्चे क्या पढ़ें, कैसे आगे बढ़ें, कौन से पॉलेज, कौन से इंस्ट्यूट्स में जाएं, कौन से सब्जेक्स का बच्चा अपनी छम्ताओं के हिसाब से चैन करें, ऐसी विध्या आजकल सुरू हुई है, और वो विध्या भारत में बहुत तेजी से बढ़ रही है, क्योंकि हमारे बच्चे कॉम्पेटिशन्स में बहुत पीछे रह जाते हैं, यानि पीछी रोजगार के छित्रों में बच्चे आगे बढ़ते हैं, तो मुझे बड़ा स्वभार्द मिला है कि भारत सरकार और इनिशेफ की तरफ से पिछले दो साल में, मैं करीब साड़े पांच लाग बच्चों को ये प्रिसिक्षर देने का आफसर मुझे प्राप्त हुआ उत्तर भारत के आठ राज्यों में, बहुत बहुत है प्रादा, उत्तर भारत के आठ राज्ये के सारे सरकारी स्कूल और सिक्षकों का प्रिसिक्षर का जिम्मा मेरे पास रहा और बहुत अच्छी तरह में उन बच्चों के साथ जुड़ पाया और उन बच्चों के जीवन क्या करें, तो बच्चे बस पढ़ते जाते हैं, दूसरों को देख के, अथवा किसी का अनुसरण करके, वो बच्चे आगे बढ़ते जाते हैं, और उन्हें नहीं पता कि मुझे क्या करना चाहिए, मैं किस में अच्छा हूँ, वही काम करूँ, और ये समय पर हमारे बच्चो अपने मन की पढ़ाई नहीं करता वो परेशान हुआ जो ब्यक्ति मन का काम नहीं करता और वहीं काम रोज 8 घंटे करना पड़ेगा तो वे मन काम किया तो कॉर्टीसोल बढ़ेगा यह आपके डोपामाइन और सेरिटोनिन नहीं बढ़ेगा रोज कॉर्टीसोल बढ़ेगा क्योंकि जो आप चाहते थे वो आपको मिला नहीं जो मिला वो आप चाहते नहीं तो जो चाहते थे उससे आपको डोपामाइन और सेरिटोनिन मिलना था वो नहीं मिल रहा जो नहीं चाहते वही रोज कर रहे हो तो कॉर्टीसोल रोज बढ़ र रहे हो जो चाहा मिला नहीं जो मिला वो चाहा नहीं इस चक्र को आगे के जीवन में तोड़ना बड़ा मुस्तिल है कि विना चाहे रोज 8 धंटे वही काम 10 साल 20 साल करना पड़े तो आदमी बीमार होता है तो यहां योग को और करियर काउंसलिंग को सही समय पर आठी से लेकर बारवी के बीच में बच्चे पर अपलाई कर दो आठी बारवी के बीच में ताकि बच्चा अपनी छमता के अनुसार वो अपना तरियर का रास्ता ले ले यह जाहे इसके लिए बना है वही करे तो उसको स्टेरेटोनिंग और एपी हार्मोंस डोपन डोपामाइन बढ़े आगे का जीवन बच्चे का सुधारने के लिए हम क्या करेंगे कि इसी जीवन में आठी से बारवी के बीच में बच्चे को मार्क दर्सन देकर सही रास्ते पर निकाल देगे तो ऐसी सोच के साथ मैंने अपना जो रोजगार था मैं एक मल्टिनेशनल कंपनी में जनरल मैने लेजर हुमन रिसोर्स था जहां मैं बच्चों को और बहुत बड़े लोगों को भरती करता था और वहां मैंने देखा कि देश के बच्चे पथ हील है कोई दिसा निर्देश नहीं है कोई दिसा मार्क नहीं है और बस वो आगे बढ़ते जाते और फिर नौकरी में आने के वो गोलियां खाखा के अपने जीवन में काम करते हैं, परेशान होते हैं, तो उनको सही समय पर रोपकर सही डारा दे देना चाहिए, तो आप अपने बच्चों को और स्वेम भी, अगर आपको लगता है कि मैं सही काम पर नहीं हूँ, तो मैं वहां कैसे खुस रह सकूं, ताक अगर आप में से कहीं किसी को भी मार्क दर्सन और काउंसिंग की जरूरत है, तो नंबर ये उपर लिखा हुआ है, आप नंबर नोट कर लेगे, या फोटो ले ले ले, स्क्रीन सॉट ले ले ले, उसको अपने जीवन में रखें, आगे भेजें, तो आप जोड़ सकते हैं, एक तो ये है, और दूसरा, ये जो पांच दिन हमने किया, ये सिर्फ पांच दिन के लिए नहीं है, ये मसीन है, इसे रोज ठीक करना है, इस हाड़वेर सॉट्वेर पर रोज काम करना है, परन्तो जब मैंने योग सीखा था, तो रोज नीद नहीं कुलती थी, मन रोज कहत नहीं है, तो आपको सरीर और मन को नियत्रण में लाने के लिए ठीक करने के लिए कोई एक व्यक्ति चाहिए, जैसे मुझे मेरे गुरू मिले थे, उन्होंने मेरे को रोज पकड़-पकड़ के योग सिखाया, और रोज सुबह उठाया, फोन पर घंटी मारी, फिर वहां ज जब बनेगी जब एक समू हो, जहां एक से ज़्यादा लोग यही काम रोज करें, जैसे हम पांच दिन से कर रहे हैं, तो मुझे कल सचें कुमार जी का फोन आया था, परसों भी और कल उन्होंने कहा कि इस प्रक्रिया को, इस योग वाली तक्षा को सुभह और साम दोनों न जई चीजें सीखते जाएं, आप से हम सीखें, हम से आप सीखें और इसे रोज करते जाएं, सीखना अनवरत प्रक्रिया है, परंत रोज एक धंटे साथ मिलकर हमें खूब सांस, सरी, हाड़वेर, सौफ़वेर, मन, चित, गुद्धी, सब पर काम करना है, अच्छे हार्मो तीन उठ गया, तो वैसे ही आप भी तीन, चार, पांच गंटे में अपनी नीद, ये रोज का है, चार, साड़े, चार, पांच गंटे से ज़्यादा नीद नहीं लेनी, वो काम में, आप इतनी नीद भी लोगे, बच्चें को साथ गंटे की नीद चाहिए, बड़े अगर क सचिन कुमार जी को मैं धन्यवाद करूँगा, सेल्यूट करूँगा, उन्होंने आगे बढ़करी जिम्मेदारी ली है, कि सर, ज्यादा से ज्यादा, उन्होंने का लोगमान जी, ज्यादा से ज्यादा लोगों को हम इस मुहिम से जोड़ें, और उनके जीवन और परिवार ठीक हो, डाक्टरों की दवाईयों से चुटी हो, ऐसी समाज सेवा का भेतू उनके मन में आया, मैं उनको साधुबाद और धन्यवाद देता हूँ, सचिन जी आप इधर है, जी सर, हम सब देख रहे हैं, कर रहे हैं, सिर्फ माइक ऑफ इसलिए था, कि दिन भर थोड़ा सा देटा लगता है, और तो इसलिए माइक और कैमेरा आफ रखा था, जी सर, बहुत सारे लोगों के मुझे फोन आये, कि क्या शाम को बैच हो सकती है, सुबह की बैच चली रही है, क्या शाम को बैच हो सकती है, हमने कहीं लोगों से संपर्ग भी किये, जो हमारी कुछ प्रश वगा कुछ को शाम का, तो फिर हमने एक निर्ने लिया, कि जो शायद एक तारिक से, सर आपका एक तारिक से ही बैच है, ना? हाँ, एक तारिक से है, और ज्यादा से ज्यादा मैं ट्रेवल कर रहा होंगा, तो एक को अगर संभब नहीं हो पाया, तो दो को जरूर होगा. उसकी खास प्रग्रम होते है, उसकी दो हजार होती है, लेकिन हमने रिक्वेस्ट के कारण तक तर ने पांच दिन का ये शीवेर अपने सभी साधकों के लिए, अनिशुर लिया, इसी कोई चार्ज नहीं लिया, निशुर पांच दिवस्टे उसर ये शीवेर कंप्रिट लि से हमने रिक्वेस्ट किया सबको तर को भी कि यह जो फीज है थोड़ी सी फीज नहीं थोड़ा सा कुछ कम किया जाए जो हमारे पूराने ताधक है तो सब्सक्राइब पूरे एक महने के लिए मंडे टू फ्राइडे ऐसा होता है मंडे टू फ्राइडे कुटी ट्रीपल नाइन उसका सफी रहेगा और सुबह शाम की बैच रहेगी शाम की बैच जो जो जोईन करना चाहते हैं वह अवश्य जोईन कर ले इस परकार यह शिविर है उसमें लोकमां सरी रहेंगे लोकमांसरी सिखाएंगे पानीपत से उनका पर्सनल क्लास है यहां पर शांती सुगन ट्रस्क के मार्द्डीम से चला जाता है यहां पर अलग-अलग टाइब के ट्रेणिग प्रोग्रम होते हैं और अलग-अलग ट्रेनर साथ है यानर योगा में बहुत सारी हसी योग है है ना हसी योग है नैच्रोपैथी की जानकारी आपको मिलती है एक्टिव प्रेशर सुजोग की अलग जानकारी मिलती है प्राणायम की अलग जानकारी मिलती है मुद्राइची किस्ता है यह सारी जोड कर हमने कुछ योग पद्धतिया बनाई है जिसका आप जोइन कर सकते हैं क्लास जो लोग मुझे बार बार फोन कर रहे थे कि शाम को कोई बैच हो सकती है कि असुबह का समय सूट नहीं होता हमारे बॉस है तो हमें तो लेना पॉसिबल नहीं था शाम को तो लोकमान सर की बैच और डी एक तारिक से श्काट होने वाली है नई बैच तो लोग कर सकते हैं जाइन करने के लिए सर का नंबर आपको आज भी जो सर का जो फोटो दिखता है उसके उपर विज्ञान योग लिख्यों लिख्या के निचे पार नंबर दिया है उस नंबर पर गूगल पर फोन पर दूसरा नंबर है यहां पर आप फोटो निकालिए जो भी फोटो आएगा वह यह नंबर आएगा उस नंबर पर आप यह नंबर कर सकते हैं तो लोकमान सिंग सर का जो शिविर होगा एक तारिक से लिए संदे होता है सेटरडे संदे एच्छिक है जिनको जुड़ना है कच्छा चलती है और वह कच्छा अलग-अलग जगहों से चलती आप जुड़ सकते एक महीने कम से कम आप कहीं जुणें जिसमें 21 दिन की कछाएं हो जाएं तो मन नियमित हो जाता है ऐसा विज्ञान कहता है 21 दिन में अगर एक क्रिया को रिपीट करें तो वो आदत बन जाती है और जब 21 दिन में आदत बन जाएगी तो फिर अगले 20 दिन करने तो वो बेवार बन जाता है फ सुपरवीजन में कर लें तो वो हमारे बैवार में ऐसा पार्ट बन जाएगा ति फिर आप सारे जीवन योग से दूर नहीं जा सकेंगे और मैं सच बताओं मैंने अपने जीवन में जो आनंद योग से जुड़ने के बाद लिये गए यानि खाने का आनंद, सोने का आनंद, दोड़ने का आनंद, नाचने का आनंद, गाने का आनंद, ये सारी की सारी चीजों का ब्यक्टिक्त में जो विकास हुआ, योग में जुड़ने के बाद हुआ, क्योंकि उड़ जाएं बढ़ गई, हाड़वेर और सॉफ्टिर दोनों मजबूत होने सुरू हुए, तो ये जितने आनंद है जीवन में, आप तब अनभव कर पाओगे, आनंदों का रस्पान तब कर पाओगे, जब ये मसीन और मन दोनों फिट हो, इसके लिए कुछ महीने, कहीं भी, जहां आपको लगता हो, किसी के सुपरवीजन में, मॉनिटरिंग में, किसी के अंडर में, आप इसके अभ्यास को सीखो, और उसके बाद, अभिनास जी ने का, I'm willing to pay, but continue at morning, yes, you can, आप morning कर सकते हो, सुबह का छूट जाए, तो साम को कर सकते हो, साम बाला छूट जाए, तो अगले दिन सुबह करो, यानि जरूरी नहीं है, सुबह टाइम मिला तो सुबह और साम मिला तो स करो, फीस की चिंता उतनी नहीं, आप ठीक होगे, तो आपके द्वारा ये बिंध्या जाने कितनों में जाएगी, हमें और सचिन जी को इस आर्थक्ता मिलेगी, तो आप दोनों टाइम, एक बेक्ती सुबह साम दोनों टाइम आ सकता है, एक ही फीस में, जी सचिन जी, जी सर बहुत बढ़िया, ये जो हमने योग शिविर 11 फरवरे 2020 से शुरू किया था, इसमें सर बहुत सारे टीचर चुड़े, बहुत सारे टीचर चुड़े, योग टीचर बने, साधक जुड़े, जो टीचर बने, फिर कही टीचरों ने, अलग-अलग सथान भी जोईन किया, हमन किये, किसी को कहा, आट आफ लिविंग का शुरू हराय करिये, किसी को अलग-अलग, तो कईयों ने शिविर किये, वहाँ पर भी जा कि सीखा, क्योंकि जब इनसान अलग-अलग जगह पर जाता है, उसका ग्यान बढ़ता ही बढ़ता है, तो बहुत सारे शिक्षक, आगे ज जाके अभी शिक्षा ले रहे हैं जैसे यहां पर पाटिल सर भी है आपने भी जॉइन किया था क्लास पाटिल सर कोलपूर से है वो टीचर है अवाजारी ना सर पिछले चार दिन से जॉइन किया है परण करक्षक तो वहीं किया है कि यह थैसे ज़ॉण पहुत सारे डावनिकरे बहुत सारे बूक्ष पड़ी अलग-अलग लेखो पुड़ी उसके बाद आर्ट ऑफ लिविंग का भी कारेक्रम किया करेक्ट सब्सक्राइए तो हमें बहुत अच्छा लगता है जब आप यहां पर सिखते हैं और यहां सिखने के बाद के और भी सिखने के लिए जाते हैं पतंजली हो आर्ट ऑफ लिविं योग का एड्मिशन ले रखा है मास्टर ऑफ आर्ट इन योग शासर दो साल का यह मास्टरी का मास्टर ऑफ आर्ट प्रोग्रम है बी के बाद में तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि एक जगह पर हम सिखते हैं स्कूल में तो जाते हैं उसके बाद टूशन भी लगात और यहां पर आओ बाहर भी सिखो और यहां पर भी आओ और यहां जो लोग आते उनको भी सिखाओ तो इससे होगा क्या कि आपकी लिडर्शिप कॉलिटी बढ़ेगी आप आपका नाम बढ़ेगा नेम फेम आएगा और दूसरी बात एक देने का आउसर मिलेगा यह प्लैक कर रहा हूं योग शास्त्रा में इस्पेशली दो साल का कोर्स है टोटल चार से मिस्टर से उसके रेगुलर कोर्स है अब यह ऑनलाइन क्लासे बाद में रेगुलर हो जाएंगे तो वैसे ही लोकमान सीम्चर का क्लास है एक तारिक से तीस तारिक तक आप ओभी जोईन और आप योगा से जुड़े रहेंगे एक तारिक से लेके बीस तारिक तक आज आज तारिक है अट्थाइस करेक्ट आज अट्थाइस से उन्तीस तीस और इकतीस ऐसे तीन यहाँ पर मेसेज आ रहे हैं तो तीन दिन सुबह का जो है क्लास कोई योग तीचर लेंगे और उसके बाद एक तारिक से आप लोकमान सीम्चर का क्लास जिनको जाना है हो जा सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा सब ने लाब लिया मुझे क्यों ने कहां कि ब आपने बताई नहीं थी हमने कहां कि हम सारी चीजे बताना चाहते थे लेकिन उतना समय नहीं होता है और हम चाहते हैं कि हम जितना भी सिखा रहे हैं उसमें ही आप पहले मास्टर हासिल करो उसके बाद जब हम बेसिक क्यों चीज पूरी करते हैं तो अगली सिप अपने आप बस आप आते रहिये कुछ लोग पूछते हैं आपको क्या मिलता है कि देने का अनंद होता यह सब को नहीं मिलता है दे कर ही जाना जाता है उस्द्वेश नहीं समजisz यहां पर यह अरुना सुराना मैडम है जो शौफ्टेर इंजिनियर है जो बेंगलोर में काम करते थे वो फूरे साल में तक्रिबंग डेड़ लाख रूपए उनके उनके आसपास के एरिया में कुछ उत्ते हैं उनको खिलाने में जाते हैं तक्रिबंग कुछा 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 क्या मिलती है यह क्यों वही जानता है जो एनिमल लवर है डॉग लवर है तो बस वही से ही देने कानद नहीं जान सकते तो उन लोग को हमें बोलना पड़ता है कि देखिए अगर आप सिखेंगे तो आपको आगे टीचर बनना है तो उसकी हम फीज लेते हैं अलाकि टीचर का प्रोग्राम हम कभी चार महिने में एक बार लेते हैं और उसकी फीज कितनी होती है नॉमिनल तीन सो पांट सो कुछ होती पहले तो थी भी नहीं पहले फिर रहता था बाद में हमें वह एक्जाइम कंड़क करना होता है जूम के लिए फीज भरनी पड़ती तो चार्ज करते हैं मैं तो और लोगों को विश्वासी नहीं बैठता कि इस जमाने में कोई निशुल भी सिखाता हूं अभी देखिए लोकमान सिंग सर का ये पांच दिन का शिबिर है उसका कम से कम इस पांच दिन के शिबिर का पांच सव एक चार्ज होता है अगर मंतली करत नहीं होता है नहीं के लिए उनके लिए नियुकी बाकिंदलनी नहीं होता है लेकिन 诌ति फीज देनी पड़ती है और वह उन्हें छिद्वाली पे क्रायको यहाँ पर अरुना मैडम भी कुछ बता रहे हैं आप बाद में माइक खोल के आप बात कर लीजे मैडम तो इस पर कारिय कारिय जा रही हैं आप सभी लोग इतने दिन तक आएं अच्छा अच्छा अपने सीखा जो सीखा आप अपने तक्सिमीत न रखिए आप औरों को दीजिए अगर आपकी मास्टरी नहीं है देने की तो कम से कम इन्फोर्मेशन दीजिए और आप मास्टरी हसि करने के लिए जाकर चीक यह का है तो होगए योगा की बात अगर किसी को सब इसे जरूं प्राइब na करने लोक मान सींग का सरके स्वांज चाहिए अटेंड करिये वहाप जो सोच रहते के हम ज्ञान कैसे बढ़ा सकते हैं तो अटेंड करिए कोर्से ज्ञान बढ़ाईए योगा में मार्स से हासिल करिए और ग्यान और उपको बात लिए ऐसा मुझे लगता है तो यहां पर मैं रुखता हूँ आप सभी लोग आये मुझे बहुत अच्छा लगा और कल 28-29-30-3 तीन दीन शिविर होगा 28-29-31 तीन दीन और शिविर होगा और एक तरिख से जो है लोग मांच कर तकते हैं उसके बाद मुझे एक बात आपको कहीनी थी के दिवाली के बाद कुछ और भी शिविर शूरू होंगे लेकिन अभी तो तीन दीन दूसरे टीचर रहेंग कि अगले तीन दिन तक कौन रहेगा आपको में से